Welcome back to my channel Crypto Minders. दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं wazirx account कैसे बनाना है, उसके साथ साथ wazirx पर KYC process कैसे कंप्लीट करें एंड अपने बैंक अकाउंट को कैसे ऐड करना है wazirx पर। ये वीडियो एक कंप्लीट ट्यूटोरियल वीडियो होने वाला है एंड वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से हमारा वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं wazirx exchange की। जिनको नहीं पता उनको बता दूं, wazirx एक crypto currency exchange प्लेटफॉर्म है। wazirx पर आप लिस्टेड Crypto में इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये इंडिया का one of the best crypto exchange platform भी है। wazirx account बनाने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करके wazirx की वेबसाइट पर जा सकते हैं और आपको गूगल प्ले स्टोर और आईफोन के ऐप स्टोर में wazirx की ऐप इजीली मिल जाएगी। आफ्टर इंस्टॉल ऐप को ओपन करते हैं, आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, लॉगिन और साइन अप का। हम अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं तो हमें क्लिक करना है साइन अप पर। साइन अप पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले ऑप्शन है ईमेल आईडी का, आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद आप अपना कोई भी पासवर्ड बना सकते हो, पासवर्ड आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। उसके बाद ऑप्शन आ रहा है रेफरल कोड का। ऊपर स्क्रीन पे दिए रेफरल कोड को आप यूज़ कर सकते हैं, V V K G C E G T. Next option में आपको बॉक्स पर क्लिक करके एग्री करना है एंड then sign up पर क्लिक करने के बाद आपका अकाउंट बनकर रेडी हो जाएगा। इसके बाद आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं wazirx की तरफ से आपकी ईमेल आईडी पर एक कंफर्मेशन ईमेल भेजा जाएगा। इसलिए आपको अपने जीमेल अकाउंट में जाना है एंड wazirx के मेल को ओपन करना है, जिसमें आपको ब्लू टिक बॉक्स पर क्लिक करना है जिसमें वेरीफाई ईमेल लिखा हुआ है। क्लिक करने के बाद आपका ईमेल एड्रेस वेरीफाई हो जाएगा और एक बॉक्स में लिखा हुआ आएगा your email has been verified successfully और आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों सिक्योरिटी पर्पज से रिलेटेड। इसमें आपको थ्री ऑप्शन मिलेंगे। फर्स्ट है ऑथेंटिकेटर ऐप, सेकंड है mobile SMS and last option है नन। इसमें आपको मोबाइल एसएमएस चूज़ करना है। इससे होगा क्या, जब आप wazirx में लॉगिन करोगे तो आपके फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद ही आप अपने अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं। मोबाइल एसएमएस पर क्लिक करने के बाद हमें अपने नंबर को रजिस्टर करना है जिस पर ओटीपी आएगा। नंबर डालने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है और आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिससे आपको इसमें फिल करना है एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है और हमारा सिक्योरिटी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन में हमें अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना है, इंडिया, जो कि ऑलरेडी सिलेक्टेड है। उसके नीचे आप देख सकते हैं दो ऑप्शन आपको शो हो रहे होंगे जो आपकी KYC verification के लिए है। KYC का मतलब है दोस्तों know your customer. Left side में है विदाउट KYC। अगर आप विदाउट KYC पर क्लिक करते हैं तो आप अपने अकाउंट में मनी डिपॉजिट कर सकते हैं और ट्रेड कर सकते हो।
बट आपको विड्रॉल करने का और मनी ट्रांसफ़र करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। एंड राइट साइड पर है दोस्तों विद KYC, जिसमें आपको सभी फीचर मिलेंगे जो यहाँ लिस्ट किए हुए हैं। आप मनी डिपॉजिट कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं अपनी मनी को एंड P2P transfer कर सकते हैं। हमने कंप्लीट KYC पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट विंडो में हम देख सकते हैं फर्स्ट पर्सनल इन्फो से रिलेटेड है। एक एक करके हमें सभी इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। सबसे पहले फर्स्ट नेम, उसके बाद middle name and last name, फिर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ के बाद आपको अपना एड्रेस फिल करना है। एड्रेस के बाद आप जिस स्टेट से है वो चूज़ करना है। स्टेट के बाद आपको अपनी सिटी डालना है और नेक्स्ट में आपको सिटी का पिन कोड। पर्सनल इन्फो के बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप है पैन कार्ड से रिलेटेड। फर्स्ट आपको अपना पैन कार्ड नंबर फिल करना है और री एंटर करना है पैन नंबर को। उसके बाद आपको अपने पैन कार्ड की फ्रंट साइड से फ़ोटो क्लिक करनी है और अपलोड करनी है। फ़ोटो क्लियर होनी चाहिए जैसा कि आपको इंस्ट्रक्शन में दिखाया हुआ है। नेक्स्ट स्टेप है डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड। डॉक्यूमेंट में आपको थ्री ऑप्शन मिलते हैं, आधार कार्ड, पासपोर्ट और ड्राइविंग लाइसेंस। कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। मैं आधार कार्ड चूज़ कर रहा हूँ। इसके बाद आपको दो बार आधार कार्ड नंबर डालना है और इसके साथ साथ आपको अपने आधार कार्ड की फ्रंट साइड से फ़ोटो और बैक साइड से फ़ोटो लेकर अपलोड करनी है। इसके बाद आपको अपनी एक सेल्फी क्लिक करनी है और अपलोड करनी है इस पर, जैसा कि आपको इंस्ट्रक्शन में बताया हुआ है। एंड आपको क्लिक करना है सबमिट फॉर वेरिफिकेशन वाले ब्लू बॉक्स पर। बॉक्स पर क्लिक करने से पहले फुल प्रोसेस को एक बार चेक कर लें, कहीं कुछ मिसिंग तो नहीं है। वेरिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद आपकी डिटेल को वेरीफाई करने में 15 से 20 मिनट लगेंगे। बट यहाँ आपको लिखा हुआ मिलेगा KYC verification में एक से तीन दिन का समय लग सकता है, बट मैक्सिमम 15 से 20 मिनट ही लगते हैं दोस्तों। और जैसे ही आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा आपको wazirx की तरफ से ईमेल आ जाएगी KYC अप्रूव्ड का। उसके बाद जब आप लॉगिन करोगे तो ऐप में आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे आपको चार टैब दिखेंगे, quick, market, order and funds के। क्विक में आपको कुछ फेमस क्रिप्टो करेंसी को ट्रेड करने का ऑप्शन मिलेगा, like bitcoin, Ethereum, XRP, Dogecoin etcetera. Second tab है एक्सचेंज का। इसमें आपको सभी क्रिप्टो करेंसी को ट्रेड करने का ऑप्शन मिलेगा जो भी wazirx पर लिस्टेड है। थर्ड ऑप्शन है दोस्तों ऑर्डर का। इसमें आपको जो आपने ऑर्डर लगाया है बाय एंड सेल का वो दिख जाएगा एंड ऑर्डर हिस्ट्री भी आप इसमें देख सकते हैं। लास्ट टैब है फंड्स का। इसमें सबसे पहले आपको अपने पोर्टफोलियो की टोटल वैल्यू दिखेगी। उसके बाद जितने भी टोकन आपने बाय किए होंगे वो आपको नज़र आएंगे। अब आते हैं हमारे लास्ट स्टेप पर।
बैंक डिटेल्स ऐड करने का। बैंक डिटेल्स ऐड करने से पहले अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। बैंक डिटेल्स ऐड करने के लिए हमें लेफ़्ट कॉर्नर में सेटिंग में जाना होगा, जहां पर आप wazirx account से लेकर सभी चेंजेस कर सकते हैं। इसमें आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा बैंकिंग एंड पेमेंट से रिलेटेड। आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद न्यू विंडो आपके पास ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको अपने अकाउंट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन फिल करनी है। फर्स्ट है दोस्तों एलियास। इसका मतलब होता है आपका नेम। अकाउंट नंबर डालने के बाद एक बार फिर से आपको अपना अकाउंट नंबर डालना है और उसके बाद आपको अपने अकाउंट का आईएफएससी कोड फिल करना है। एंड लास्ट में आपको अपने अकाउंट टाइप को चूज़ करना है। आपका अकाउंट सेविंग है या करंट अकाउंट है, उसके अकॉर्डिंग आप चूज़ कर सकते हैं। सब इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद हमें सबमिट पर क्लिक करना है। Bank details add and verify के बाद आपको कुछ ऐसे डिटेल्स देखने को मिलेंगे और लिखा आएगा बैंक अकाउंट वेरीफाइड। अब आप wazirx account में अपने अकाउंट के थ्रू फंड्स ऐड कर सकते हैं एंड विड्रॉल कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर कोई और बैंक अकाउंट ऐड करना है तो उसका ऑप्शन भी आपको नीचे मिल जाएगा और आप अपनी यूपीआई आईडी भी ऐड कर सकते हैं। ये था दोस्तों कंप्लीट प्रोसेस wazirx में अकाउंट बनाने का, KYC verification का एंड बैंक डिटेल्स ऐड करने का। इसके बाद आप wazirx में ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए एंड आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके शेयर कर सकते हैं। एंड लास्ट, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।